तो हमने किया था क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व तक, आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है, और ये जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है ये बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे आप इसे ध्यान से समझिएगा और इस क्वेश्चन को कैसे बनाते हैं वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। बिल्कुल इजी वे में हम इसे बनाएंगे। चलिए, क्वेश्चन है ए और बी मिलकर एक काम को 24 दिन में करते हैं। ए और बी मिलकर उस काम को कितने दिन में? 24 दिन में। बी और सी मिलकर उस काम को 30 डेज में करते हैं, बी सी 30 डेज में। तो यहां से हमें इफिशियंसी मिल जाएगा। टोटल आपका काम हो गया 120, 120 एलसीएम है, ये हो गया 5 और 4, ये आपका क्या है इफिशियंसी का रेशियो, ये टाइम का क्वांटिटी है। फिर कह रहा है ए की क्षमता सी की दुगनी है, ए की क्षमता जो है सी की दुगनी है। एडिशनल इंफॉर्मेशन है, ए की क्षमता सी से क्या है डबल है, टू सी है, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो कह रहा है बी अकेला उस काम को कितने दिनों में पूरा करेगा, तो बी उसे कितना दिनों में करेगा ये हमें फाइंड आउट करना है। चलिए अब देखिए कैसे बनाएंगे हम। चूंकि ए और बी की इफिशियंसी 5 है, हम यहां लिख सकते हैं ए प्लस बी की इफिशियंसी कितनी मिली 5। बी और सी की इफिशियंसी कितनी है, बी और सी की इफिशियंसी हमारे पास कितनी है 4 है, ठीक है। अब इस दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना नामुमकिन है। क्यों? क्योंकि इसमें ए और बी दो टर्म्स हैं और इसमें बी और सी दो अलग अलग टर्म्स हैं। बी और बी तो मैच हो रहा है लेकिन ए का सी से मैच नहीं हो रहा है। तो जब दो इक्वेशन को हम सॉल्व करते हैं तो उनके जो दो जो चर जो टर्म्स होते हैं उनकी संख्या क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, मतलब वो एक ही एक ही पैरेलल होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, ये ए बी का मतलब जो है ये चर राशि है और ये जो है बी सी का चर राशि है। लेकिन हमारे पास एक इंफॉर्मेशन और दे रखा है, A is equal to two C. तो सबसे पहले हम इन दोनों इक्वेशन को जोड़ देते हैं। तो जोड़ने के बाद हमें एक इन एक जो है इक्वेशन मिलेगा, तो वो क्या मिलेगा, यहाँ से हमें मिलेगा A plus two B plus C is equal to nine, ये मिलेगा A plus two B plus C is equal to nine. और A is equal to two C already दिया है, A is equal to two C दिया है। तो ए का वैल्यू जब हम यहाँ पे टू सी जब रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, इसके जगह पे मैंने क्या रखा टू सी मैं रखूंगा, तो यहाँ पे क्या होगा two C plus C three C, three C plus two B is equal to nine हो गया, three C plus two B is equal to nine. और सी और बी का देखिए इक्वेशन ऑलरेडी हमारे पास एक है यहाँ पे, है ना। तो हम इसे क्या कर सकते हैं, आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो B plus C is equal to four दिया है, लेकिन जब हम इसमें टू से मल्टीप्लाई कर देंगे इस इक्वेशन में, अगर सेकेंड इक्वेशन में हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमें मिलेगा two B plus two C is equal to eight. यहाँ से जब माइनस करिएगा तो ये two B two B cancel हो जाएगा, थ्री सी में से टू सी गया तो सी हो गया, नाइन में से एट गया वन। सी का इफिशियंसी हमें पता चल गया जो कि कितना है, वन है। सी का इफिशियंसी हमें वन मिल गया और सी के इफिशियंसी को हम अदर टू इक्वेशन में जब हम रखेंगे तो अन्य दो लोगों का इफिशियंसी दैट मीन्स ए और बी का इफिशियंसी हमें मिल जाएगा। तो c is equal to one है, c is equal to one यहाँ रखेंगे तो b is equal to three हो जाएगा, b is equal to three हो गया और b is equal to जब थ्री है तो a is equal to कितना हो जाएगा, टू होगा। हालांकि सभी के इफिशियंसीज को निकालना जरूरी नहीं है क्योंकि हमें सिर्फ b का पूछ रहा है तो b का efficiency is more than enough, ठीक है। लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि अगर प्रश्न ये पूछे कि सी की सी ने कितना समय लगाया या ए ने कितना समय लगाया तो उसे भी आप क्या कर सकें, सॉल्व कर सकें। तो बी द्वारा लिया गया समय क्या होगा, टोटल वर्क बाई बी की एफिशिएंसी। बी द्वारा लिया गया टाइम क्या होगा, टोटल वर्क, जब मैं जब बी की एफिशिएंसी सब डिवाइड करेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि बी ने कितना समय लिया। तो टोटल वर्क हमारा 120 है और बी की एफिशिएंसी 3 है, तो ये 40 टाइम्स में कैंसिल हो गया, तो 40 days is the right answer. तो इस क्वेश्चन को ऐसे ही हम सॉल्व करेंगे। ये काफ़ी वी वी आई क्वेश्चन है, आप इसे याद रखिएगा। इस तरह के क्वेश्चन को कैसे बनाते हैं, अक्सर इस तरह के प्रश्न आ, पूछे जाते हैं एग्जाम में। चलिए अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 14 पे। क्वेश्चन नंबर 14 है, ए बी सी एक साथ एक काम को छः दिनों में पूरा करते हैं। यदि ए और सी का काम बी के काम का दुगना है, तीन गुना है, सॉरी, देखिए मैं लिखते जा रहा हूं, ए बी ए बी और सी एक काम को छः दिनों में पूरा करते हैं। यदि ए और सी का काम बी के काम का तीन गुना है, देखिए एक एडिशनल इंफॉर्मेशन को हम साइड में लिखेंगे, क्या लिखा है, ए और सी का काम, ए और सी का काम बी के काम का तिगुना है, बी के काम का तिगुना है, यही कह रहा है ना, ए प्लस सी का काम है बी के काम का तिगुना।
तथा ए का काम सी के काम का चार गुना है। ए का काम सी के काम का फोर टाइम्स है। तो अकेला ए उस काम को कितने दिनों में करेगा? तो ए अकेला उस काम को कितने दिनों में करेगा, ये हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, हमारे पास सिर्फ एक ही इंफॉर्मेशन दिया है कि ए, बी और सी ये तीनों मिल करके किसी कार्य को, तीनों जब मिल जाते हैं तो उस कार्य को वो कितने दिनों में करते हैं, छः दिनों में करते हैं। तो देखिए यहां से हम क्या लिख सकते हैं, A plus C by B is equal to three by one लिख सकते हैं इस इक्वेशन से, समझे। और यहां से हम लिख सकते हैं A by C is equal to four by one, A by C is equal to four by one. अब ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन बहुत ही आसान तरीके से बनने वाला है। यदि आप इसे जनरल मेथड से बनाएंगे तो काफ़ी समय लग सकता है, लेकिन मैं इसे बहुत ही आसान तरीके से अभी इसे हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए A plus C by B is equal to three ratio one है और A by C is equal to four ratio one है। यहाँ पे आप एक चीज नोटिस करेंगे कि ए और सी दोनों है, जबकि यहाँ पे ए और सी ऊपर नीचे है। तो क्या हम इसको, इस इक्वेशन को इस फॉर्म में लिख सकते हैं? जी बिल्कुल लिख सकते हैं। देखिए कैसे, इसे हम लिखेंगे A plus C by C is equal to five by one लिख सकते हैं। देखिए A plus C, A plus C कितना हो गया, फाइव हो गया, फोर प्लस वन फाइव, और बाई सी, सी तो वन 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 है ही, तो ये वन लिख दिया मैंने। तो A plus C by C लिख दिया फाइव बाई वन, और A plus C by B है थ्री बाई वन। तो ए प्लस सी तो बराबर होगा ना, जब ए प्लस सी यहाँ पे भी है, ए प्लस सी यहाँ पे भी है, तो ये दोनों को तो इक्वल होना चाहिए था। तो इक्वल हम करेंगे अभी, इक्वल कैसे करेंगे, इस फाइव से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब हम फाइव से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर नीचे दोनों करना होगा, इसमें भी करना होगा। तो ये हो गया आपका पंद्रह बाई तीन और ये हो गया आपका पंद्रह बाई पाँच। अब समझिए क्या करेंगे, हमारे पास मिल गया ए और सी की इफिशियंसी फिफ्टीन, ए और सी की इफिशियंसी कितना मिला फिफ्टीन, ए प्लस सी हमको, हमें मिल गया फिफ्टीन, जिसमें से सी हमें मिला कितना थ्री, सी हमें कितना मिला थ्री, और बी कितना मिला, बी देखिए फाइव मिला, बी किसके बराबर है फाइव के, B is equal to five, B is equal to five मिल गया। तो सी हमें मिल गया, बी हमें मिल गया, तो क्या ए हमें नहीं मिलेगा? ए हमें मिल जाएगा। सी का वैल्यू इसमें पुट कर देंगे, सी का वैल्यू इसमें पुट कर देंगे। तो सी का वैल्यू जब थ्री पुट कीजिएगा तो ए इज इक्वल टू हो जाएगा ट्वेल्व, तो ए की इफिशियंसी हो गई ट्वेल्व। अब समझिए टोटल वर्क क्या होगा। टोटल वर्क मैंने बताया था time into efficiency, time into efficiency, ठीक है। अगर इफिशियंसी है तो अगर आप उसमें टाइम से मल्टीप्लाई कर दें तो आपको टोटल वर्क मिल जाता है। तो टाइम दिया है सिक्स, टाइम दिया है सिक्स, क्योंकि ए बी सी मिल करके किसी कार्य को सिक्स डेज में करते हैं, तो टाइम हमारे पास कितना है, सिक्स है। तो टोटल वर्क हमारे पास कितना होगा, टाइम इनटू इफिशियंसी। तो टाइम हमारा है सिक्स, इफिशियंसी कितना होगा, इफिशियंसी ए बी सी की इफिशियंसी हमें लिखनी होगी। क्यों? क्योंकि ए बी सी का टाइम है ना, जिसका टाइम है उसकी इफिशियंसी लिखेंगे। तो तीनों का इफिशियंसी हमारे पास कितना है, तीनों जोड़ करके देख लीजिए, पाँच तीन आठ और बारह ट्वेंटी, टोटल इफिशियंसी हमारा है ट्वेंटी। तो ये वन ट्वेंटी आपका हो गया टोटल वर्क। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ए कितना समय लेगा बना करने में, ए कितना समय लेगा उस कार्य को करने में। तो एक इफिशियंसी से डिवाइड कर देंगे टोटल वर्क में। तो टोटल वर्क हमारा है वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी में जब एक इफिशियंसी से डिवाइड करेंगे, एक इफिशियंसी हमें कितना है यहाँ पे ट्वेल्व, तो ये आ गया आपका टेन डेज ए के द्वारा लिया गया समय। यदि बी के द्वारा लिए गए समय को अगर पूछे प्रश्न में तो बी के एफिशिएंसी से डिवाइड करेंगे टोटल वर्क में, मतलब 120 बाई, अगर बी का हमें निकालना है तो 120 बाई क्या होगा, 5 होगा। सी का हमें निकालना है तो 120 बाई क्या होगा, 3 होगा। तो जिसका टाइम निकालना है टोटल वर्क में हम उसकी एफिशिएंसी से क्या करते हैं, डिवीजन करते हैं, तो हमें उसका टोटल टाइम जो उसने लिया है काम करने में वो हमें पता चलता है। चलिए आते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 15 नंबर का क्वेश्चन हम करेंगे। 12 पुरुष और 20 महिला एक कार्य को 10 दिनों में, 10 पुरुष और 50 महिला उस कार्य को 6 दिनों में पूरा करते हैं। देखिए 12 पुरुष 12 मेन प्लस 20 महिला 20 वुमेन मिल करके एक कार्य को 10 दिनों में करते हैं। देखिए ये उस कार्य को कितने दिनों में कर रहे हैं, 10 दिनों में। तो इस तरह से इक्वेशन हम लिखेंगे। तथा 10 पुरुष और 50 महिला उस काम को, 10 पुरुष और 50 महिला उस कार्य को कितने दिनों में करते हैं, 6 दिनों में पूरा करते हैं। ठीक है, तो उसी कार्य को 9 पुरुष और 5 महिला कितने दिन में पूरा करेंगे? 9 पुरुष और 5 महिला, 9 पुरुष और 5 महिला इसे कितने दिनों में करेंगे? सपोज एक्स डेज में करेंगे। ये हमारे पास इक्वेशन है, क्योंकि देखिए 12 पुरुष और 20 महिला जब काम करेंगे तो इनकी कुछ इफिशियंसी होगी, ठीक है। हमने क्या बताया था कि जो मैंने ये इक्वेशन कैसे लिखा है मैं वो आपको बताता हूँ। मैंने बताया था कि जो टोटल वर्क होता है वो टाइम इनटू इफिशियंसी होता है, ये मैंने बताया था, क्लियर है। तो टाइम इनटू इफिशियंसी, देखिए ये आपका टाइम है और ये जो आप देख रहे हैं ये इफिशियंसी है। 12 पुरुष मतलब 12 पुरुष की इफिशियंसी, अगर सपोज एक पुरुष की इफिशियंसी चार है तो 12 पुरुष की 48 हो जाएगी। यहाँ पे इफिशियंसी दिया नहीं है, ये हमें फाइंड आउट करना है पहले। तो 12 पुरुष और 20 महिला किसी कार्य को 10 दिन में करते हैं, तो ये टोटल वर्क इन्होंने ऐसा इतना किया। उसी तरह से 10 पुरुष और 50 महिला उस कार्य को 6 दिन में करते हैं, ये भी उसने टोटल वर्क किया सेम वर्क को। तो कह रहा है कि उसी सेम वर्क को, इसीलिए मैंने सबको बराबर में लिखा है, 9 पुरुष और 5 महिला कितने दिनों में करेंगे, तो मैंने एक्स डैश मान लिया है। तो फर्स्ट टू इक्वेशन को अगर आप लेंगे, फर्स्ट टू इक्वेशन को, तो हम क्या कर सकते हैं, इसे टू से थ्री टाइम्स में, सॉरी टू, टू फाइव जा टेन और टू थ्री जा सिक्स, आपको मल्टीप्लाई करना होगा। मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये हो जाएगा sixty M plus hundred W is equal to thirty M plus one fifty W, ठीक है। यहां से सोल्व करेंगे, ये W को जब उधर ले जाएंगे तो ये हमारा बचेगा फिफ्टी डब्ल्यू, और जब थर्टी को इधर लाएंगे तो ये बचेगा थर्टी मेन। तो मेन बाई वुमेन हमें मिल गया fifty by thirty, five ratio three, मतलब मेन का इफिशियंसी फाइव है और वुमेन का इफिशियंसी थ्री है। समझ गए। अब इन दोनों इक्वेशन में हम मेन और वीमेन की इफिशियंसी को क्या करेंगे, उसका वैल्यू पुट कर देंगे। तो जब इस इक्वेशन में आप वैल्यू पुट करिएगा तो टेन इंटू मैन, मैन का इफिशियंसी कितना है, पाँच है, तो टेन इंटू फाइव हो जाएगा फिफ्टी प्लस फिफ्टी वुमेन, वुमेन का इफिशियंसी क्या है, थ्री है, तो वीमेन की एफिशिएंसी जब थ्री आप पुट करिएगा तो ये हो जाएगा वन फिफ्टी इंटू, देखिए ये ओरिजिनल इक्वेशन जो है वो सिक्स के साथ है, तो हमें सिक्स के साथ ही लेना है, ये थ्री के साथ नहीं लेना है। थ्री के, ये तो थ्री हमने दोनों को जब लिया था सेपरेटली तब ये थ्री हुआ था, तो हमें यहाँ थ्री नहीं लेना है, सिक्स लेना है। तो हम यहाँ सिक्स लेंगे, is equal to nine, man का एफिशिएंसी है फाइव, तो नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव, ये हो गया आपका फोर्टी फाइव, और प्लस वीमेन की एफिशिएंसी जो है दी गई है थ्री, तो वीमेन की एफिशिएंसी थ्री लिखेंगे तो ये हो गया फिफ्टीन इंटू एक्स। तो यहां से हो गया two hundred into six is equal to सिक्सटी इंटू एक्स। तो देखिए सिक्स से टेन टाइम्स में ये कटेगा, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो x is equal to twenty. मतलब नाइन मेन और फाइव वुमेन मिल करके उस कार्य को, उस पर्टिकुलर जॉब को ट्वेंटी डेज में कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ए बी सी पृथक रूप से एक काम को बीस दिन, तीस दिन तथा साठ दिन में कर सकते हैं। पृथक रूप से मतलब सेपरेटली। ए बी सी बीस, तीस और साठ दिन में उस कार्य को करते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे ए बी और सी बीस दिन, तीस दिन और साठ दिन में। तो बीस तिहाई साठ, तीस दूना साठ, साठ एकम साठ, ये साठ आपका जो है क्या हो गया, टोटल वर्क हो गया। ठीक है, ये टोटल वर्क हुआ, ये इफिशियंसी मिल गया, ये टाइम मिल गया, इतना इंफॉर्मेशन दिया है। अब देखिए क्या कह रहा है कि ए काम आरंभ करता है, समझिएगा। अब इन लोग अल्टरनेट डे करके जो है काम को कंप्लीट करेंगे। ए काम आरंभ करता है, ए काम को शुरू करता है। तो जब ए काम को शुरू करेगा तथा प्रत्येक तीसरे दिन बी तथा सी उसके उसके साथ काम करता है, प्रत्येक तीसरे दिन, समझिए बात को, ए काम को शुरू करता है और जब तीसरा दिन होता है तो बी और सी भी आ जाता है, बोलता है चलो हम भी तुम्हारा मदद कर देते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए ने काम किया प्रथम दिन और द्वितीय दिन भी ए ने काम किया, और जब तृतीय दिन हुआ तो ए के साथ बी और सी दोनों में आ, दोनों आकर के मिल गए। यही हुआ ना। प्रश्न में कह रहा है कि ए काम को शुरू करता है, तृतीय दिन बी और सी आकर के उनको मदद के लिए आ जाते हैं और काम को बोलते हैं कि चलो हम भी साथ में काम करेंगे। तो ये कंडीशन यहाँ पे बन रहा है। फिर कह रहा है संपूर्ण काम कितने दिनों में समाप्त होगा। अब समझिए, ये जो क्वेश्चन है ये रोटेशन का क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आप देखिएगा तीन दिन में, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, इसे एक दो तीन मैं नहीं लिख रहा हूं, एक दिन, अगला दिन और फिर अगला दिन, तो तीसरा दिन में टोटल इन लोग कितना एफिशिएंसी का यूज कर लेंगे एक एक साइकिल में। मतलब ए, फिर ए आया, फिर ए बी सी आया, फिर भाग जाएगा बी ओ सी, फिर ए आएगा, ए आएगा, फिर ए बी सी होगा। तो इस तरह से ये साइकिल चल रहा है। ये क्या है, एक साइकिल है। तो एक साइकिल में, एक साइकिल में यहाँ पे मैं लिख रहा हूं, एक साइकिल में या एक रोटेशन में कितनी इफिशियंसी का इस्तेमाल किया गया है। तो ए का इफिशियंसी कितना है, तीन है, फिर ए का इफिशियंसी तीन है, ये इफिशियंसी तीन हो गया, ये भी इफिशियंसी तीन हो गया, और एबीसी का इफिशियंसी तीन दो पाँच और एक छः है। मतलब कि एक साइकिल में टोटल ट्वेल्व इफिशियंसी का यूज किया जा रहा है। ये टोटल ट्वेल्व इफिशियंसी का यूज किया जा रहा है। ठीक है, अब समझिए, ट्वेल्व काम होता है तीन दिनों में, ऐसे लिख सकते हैं। बारह काम को तीन दिनों में क्या करते हैं, कंप्लीट कर लेते हैं। ये ट्वेल्व जो इफिशियंसी है यही तो काम है। ये जो ट्वेल्व काम किया इन्होंने, एक दो तीन, तीन दिनों में कर दिया, ये एक साइकिल है। हमें फाइंड आउट करना है पूरा काम कितने दिनों में समाप्त होगा। तो पूरा काम हमारे पास कितना है, सिक्सटी है। पूरा काम सिक्सटी है, मतलब ये हमें सिक्सटी करना है, ये हमें सिक्सटी करना है। तो आपके पास दो यहाँ पे ऑप्शन है। यदि यहाँ पे आप फाइव से मल्टीप्लाई अगर कर लेते हैं, ट्वेल्व इंटू फाइव, तो ये सिक्सटी काम पंद्रह दिनों में हो जाता है। हो जा रहा है कि नहीं? अगर हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी काम कितना दिनों में होगा, पंद्रह दिनों में। पंद्रह दिनों में क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा पूरा जो साइकिल है क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। मतलब कि ये पांच साइकिल चला और ये हमारा टोटल सिक्सटी काम क्या हो गया, कंप्लीट हो गया फिफ्टीन डेज में। ये आपका हो गया आंसर। दिक्कत तब होती है जब इसका मल्टीपल इससे मैच नहीं करे। जब इसका मल्टीपल इससे मैच नहीं करता है तो हम यहाँ पे उतने साइकिल को रखते हैं जो इससे क्या होता हो, कम होता हो, और फिर धीरे धीरे आकर के ए से काम करवाते हैं, फिर ए से काम करवाएंगे, उसके बाद फिर देखेंगे कि कितना काम बचा है। तो ऐसे ये क्वेश्चन को मैंने लास्ट वीडियो में मैंने आई थिंक करवाया है इस तरह का वीडियो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। एक्स किसी कार्य को समाप्त करने में वाई से तीन दिन कम समय लेता है। एक्स किसी कार्य को समाप्त करने में वाई से तीन दिन कम लेता है। एक्स और वाई यहाँ पे मैंने लिख दिया, वाई से तीन दिन कम लेता है। वाई सपोज अगर टी डेज ले रहा है तो ई तीन दिन कम ले रहा है, थ्री माइनस टी लिख सकते हैं, क्योंकि तीन दिन कम ले रहा है ना। चलिए एक्स ने अकेले चार दिन तक काम किया तथा शेष कार्य वाई ने अकेले समाप्त किया। इस प्रकार काम समाप्त होने में 14 डेज लग गए। समझिए, अगर ये टाइम का जो है आपका क्वांटिटी है, मैंने बताया था कि जो इफिशियंसी होता है वो टाइम का अपोजिट होता है। तो इफिशियंसी क्या हो जाएगा, ये टी इधर हो गया और यहाँ पे ये टी माइनस थ्री हो गया, ये आपका इफिशियंसी आ गया। एक्स का इफिशियंसी टी और वाई का इफिशियंसी टी माइनस थ्री, ठीक है। कह रहा है कि वाई अकेले, एक्स ने अकेले चार दिन तक काम किया, एक्स चार दिन तक काम करता है अकेले, तो चार दिनों में ये कितना काम करेगा, फोर टी काम कर देगा प्लस। उसके बाद बोल रहा है कि वाई काम करता है और कार्य पूरा चौदह दिनों में समाप्त हो जाता है। तो चूंकि ये फोर डेज ऑलरेडी काम कर लिया है तो हमारे पास टेन डेज बचा है, तो टेन डेज तक किसने काम किया, वाई ने, तो टेन डेज तक हम वाई को काम करवा देंगे, ठीक है। और ये जो टोटल जो वैल्यू है वो किसके बराबर होगा, टोटल वर्क के। तो टोटल वर्क मैंने बताया था कि टाइम इंटू इफिशियंसी होता है, ये हमेशा इक्वल होता है, तो ये इसके बराबर हो जाएगा T into T minus three के। लिख सकते हैं, ये दोनों ने मिलकर इतना कार्य किया और ये कार्य जो है किसके बराबर है, टोटल वर्क के, क्योंकि इतना करके इसने काम को कंप्लीट कर दिया और कंप्लीट वर्क तो ये है, तो ये इसके बराबर हो गया। तो हम यहां से लिखेंगे four T plus ten T minus thirty is equal to T square minus three T. तो यहां से हमें मिलेगा टी स्क्वायर, देखिए थ्री टी और फोर टी सेवन टी, और ये हो गया आपका, इधर गया तो चौदह, चौदह में से तीन गया, थ्री टी, और ये मैंने ठीक लिखा है ना, हाँ, fourteen T seventeen T minus seventeen T minus thirty is equal to zero. तो इसे हम क्या करेंगे, ब्रेक कर लेंगे फिफ्टीन और टू पे, फिफ्टीन इंटू टू पे ब्रेक हो जाएगा, T square minus fifteen T minus two T, ये प्लस होगा क्योंकि थर्टी उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, plus thirty is equal to zero. यहाँ से आपका मिला T into T minus fifteen minus two into T minus fifteen is equal to zero, T minus fifteen into T minus two, तो टी इज इक्वल टू हमें मिला फिफ्टीन और टी इज इक्वल टू मिला हमें टू, ठीक है। चलिए, तो जब टी का वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है, क्या हमें निकालना था क्वेश्चन मैं देख लेता हूँ फिर से। तो एक्स वाई अकेले अकेले इस कार्य को कितने दिन में करेंगे, देखिए एक्स और वाई, एक्स ने कितना दिन लिया है, टू, टू, ये जो वैल्यू टू जब हम यहाँ पुट करेंगे तो ये माइनस में होगा, और डेज कभी माइनस में हो सकता है, इट इज इम्पॉसिबल। तो ये टू वैल्यू पॉसिबल नहीं है। टी का वैल्यू फिफ्टीन ही पॉसिबल है, तो फिफ्टीन जब रखेंगे एक्स के जगह पे तो फिफ्टीन माइनस थ्री ट्वेल्व हो गया, और वाई की जगह पे तो टी ही है, ये फिफ्टीन हो गया, तो ट्वेल्व और fifteen days is the right answer. तो इस तरह से हम ऐसे सवाल को करते हैं। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में और भी टाइम एंड वर्क के सवाल लाएंगे, और इस तरह के लगभग और चार पाँच, चार से पाँच वीडियोज़ और आएंगे और आपका टाइम एंड वर्क समाप्त हो जाएगा। Thank you for watching this video. और आज से ही हम मेंस सीरीज़ भी शुरू करेंगे और मेंस के क्वेश्चन भी अपलोड किए जाएंगे मैथ्स के।